हाँ जी, स्वागत है आप सभी का shivomclasses के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। अब हम बात करने वाले हैं किसके बारे में? बड़ली अभिलेख के बारे में। अब हम किसके बारे में बात करने वाले हैं? बड़ली अभिलेख के बारे में। तो सबसे पहला प्रश्न तो ये आता है कि बड़ली अभिलेख जो है वो कहां पर जो है हमारे को मिलता है। तो बड़ली अभिलेख जो है वो कहां पर है? अजमेर के अंदर जो है वो मिला है। अजमेर जो राजस्थान का अजमेर है वहां पर जो है वो बड़ली अभिलेख जो है हमारे को मिला है। फिर बात आती है कि जो बड़ली अभिलेख है ये कौन से समय का है? तो ये जो है वो चार सौ तैंतालीस ईस्वी पूर्व जो है इस समय का जो है ये बड़ली अभिलेख बताया जाता है। अब चार सौ तैंतालीस ईस्वी पूर्व, इससे पुराना अभिलेख जो है वो राजस्थान के अंदर और कोई सा भी नहीं मिलता है। इसका मतलब यहां से एक फैक्ट और निकल कर आता है कि बड़ली अभिलेख जो है वो राजस्थान का प्राचीनतम, राजस्थान का प्राचीनतम अभिलेख है। यानी कि राजस्थान के अंदर जितने भी अभी तक अभिलेख मिले हैं उनके अंदर अगर सबसे पुराना कोई अभिलेख मिला है तो वो है बड़ली का अभिलेख। और ये कहां पर मिला है? ये अजमेर के अंदर जो है हमारे को मिला है। कौन से समय का है ये? चार सौ तैंतालीस ईस्वी पूर्व समय का है। यानी कि राजस्थान का सबसे प्राचीनतम जो है वो ये अभिलेख है। फिर बात आती है कि इस अभिलेख को जो है वो कब लिखा गया था, बड़ली अभिलेख को जो है वो कब लिखा था। तो बड़ली अभिलेख के बारे में जो है समझने से पहले समझो किसके बारे में, वीर निर्वाण संवत के बारे में। वीर निर्वाण संवत के बारे में। तो वीर निर्वाण की बात कर रहे हैं, निर्वाण का मतलब होता है कि भाई जब शरीर नष्ट होता है उसको बोला जाता है, यानी कि जब कोई व्यक्ति मरता है तो उसको बोला जाता है निर्वाण। और वीर की बात कर रहे हैं तो हम यहां पर किसकी बात कर रहे हैं? महावीर। तो महावीर जब दुनिया ने, जब महावीर ने दुनिया छोड़ी थी उसके चौरासी साल बाद जो है ये अभिलेख जो है वो लिखा गया था। तो इस तरीके से भी आपको पूछा जा सकता है कि वीर निर्वाण संवत 84 के अंदर ये अभिलेख जो है वो लिखा गया था। ये एक दो बार इस तरीके से जो है वो प्रश्न पूछा गया था कि वीर निर्वाण के अनुसार जो बड़ली अभिलेख है ये कब लिखा गया, तो वीर निर्वाण संवत 84 जो है वो यहाँ पर बड़ली अभिलेख लिखा गया था। अब इसको डिकोड कैसे कर सकते हैं, तो हमारे को पता है कि महावीर निर्वाण जो है वो इंग्लिश कैलेंडर के अनुसार जो है वो कब आता है, 527 बीसी, 527 बीसी। अब 527 के अंदर से अगर आप 84 निकालोगे तो ये आ जाएगा 443, यानी कि वो का वो ही आ गया जो अभी हम मैंने आपको बताया कि 443 ईस्वी पूर्व जो है वो ये अभिलेख लिखा गया था। लेकिन इस तरीके से ये क्वेश्चन जो है वो कई बार पूछा जा जा चुका है कि वीर निर्वाण संवत 84 के अंदर ये जो है वो बड़ली अभिलेख जो है वो लिखा गया था। ठीक है, यहां तक की बात समझ में आ गई। फिर इस अभिलेख के अंदर हमारे को क्या जानकारी मिलती है? इस अभिलेख के अंदर हमारे को ये जानकारी मिलती है कि चित्तौड़ के अंदर जो चित्तौड़गढ़ है, चित्तौड़गढ़ के अंदर जो वहां पर माध्यमिका, ये जो जगह थी उस समय जो माध्यमिका जगह थी चित्तौड़गढ़ के अंदर, यहां पर जो अधिकांश लोग जो है वो कौन से थे, जैन धर्म को मानने वाले थे। चित्तौड़गढ़ के अंदर जो माध्यमिका नामक जो जगह थी वहां पर अधिकांश लोग जो थे वो किसको मानते थे, जैन धर्म को जो है वो मानते थे। यानी कि बड़ली अभिलेख के अनुसार जो माध्यमिका जो थी वो क्या था, एक जैन धर्म केंद्र, यानी कि यहां पर जो है वो जैनी लोग जो है वो अधिक रहते थे। फिर ये अभिलेख जो है हमारे को कैसे और किसके द्वारा जो है वो मिला, तो ये अभिलेख हमारे को मिला 1912 के अंदर। 1912 के अंदर जो है ये अभिलेख हमारे को मिलता है। और गौरी शंकर हीरानंद ओझा, गौरी शंकर हीराचंद ओझा, ये नाम याद रखना, गौरी शंकर हीराचंद ओझा जो है इनको ये अभिलेख मिला था कब, 1912 के अंदर। अब ये कहां से मिला था, तो वहां पर बिलोह माता का मंदिर है, वहाँ पर बिलो माता का मंदिर है, उस मंदिर से जो है वो गौरी शंकर हीराचंद ओझा को जो है 1912 के अंदर जो ये बड़ली अभिलेख है, ये मिला था। तो ये भी याद रखना कि बड़ली अभिलेख जो है वो किसको मिला था? गौरी शंकर हीराचंद ओझा को मिला था। कहाँ से मिला था? बिला माता का जो मंदिर है वहाँ से मिला था। बिलोह माता का, बिलोह माता का जो मंदिर है वहाँ से मिला था। और कब मिला था? 1912 के अंदर जो है वो ये मिला था। फिर ये अभिलेख जो लिखा हुआ है, बड़ली अभिलेख जो लिखा हुआ है, अब अभिलेख का मतलब इसके अंदर कुछ ना कुछ लिखा हुआ है, तो इसकी जो लिखने की जो लिपि है वो कौन सी है, ये भी बहुत ज्यादा जो है वो पूछा जाता है। तो ब्राह्मी लिपि के अंदर जो है ये लिखा गया है। ब्राह्मी लिपि के अंदर ये बड़ली अभिलेख जो है वो लिखा गया है। और मैंने आपको ये तो बता ही दिया कि ये जो है वो राजस्थान का सबसे प्राचीनतम अभिलेख जो है वो है। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा उसको रिवाइज कर लेते हैं फटाफट। बड़ली अभिलेख जो है वो अजमेर के अंदर मिला है और कब का है ये? चार सौ तैंतालीस ईस्वी पूर्व का है। ये बड़ली अभिलेख जो है वो राजस्थान का सबसे पुराना जो है वो अभिलेख माना जाता है। इससे पुराना राजस्थान के अंदर और कोई भी अभिलेख जो है वो नहीं मिला है। फिर बात आती है कि ये जो अभिलेख है ये कब लिखा गया था, तो ये वीर निर्वाण संवत 84 को जो है वो लिखा गया था। और अगर हम इंग्लिश कैलेंडर के अनुसार बात करें तो 527 बीसी के अंदर लिखा हुआ था। और अगर 527 और वैसे अगर बात करें तो वीर निर्वाण संवत 84 को ये जो है वो लिखा गया था। फिर बात करते हैं चित्तौड़गढ़। ये जो है चित्तौड़गढ़ के अंदर, इसके अंदर ये जानकारी मिलती है कि चित्तौड़गढ़ के अंदर जो माध्यमिका नामक जो जगह है वहाँ पर जो है अधिकांश लोग जैन धर्म को मानने वाले रहते हैं। इसका मतलब माध्यमिका जो है, इस, इस अभिलेख के अनुसार माध्यमिका जो है वो क्या है कि जैन धर्म केंद्र जो है माना गया है। फिर ये अभिलेख जो है वो हमारे को 1912 के अंदर मिलता है। किसको मिलता है? गौरी शंकर हीराचंद ओझा को मिलता है। कहाँ से मिलता है? बिलो माता का मंदिर है, वहाँ से ये जो है हमारे को प्राप्त होता है। तो इस तरीके से हम जो है वो बड़ली अभिलेख के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। और बड़ली अभिलेख जो है वो कौन सी लिपि के अंदर लिखा हुआ है, यानी कि इसकी भाषा कौन सी है, तो ये ब्राह्मी लिपि के अंदर जो है वो लिखा हुआ है और राजस्थान का सबसे प्राचीनतम जो है वो अभिलेख माना जाता है। तो यहाँ पर ये जानकारी है।
इसको आप देख सकते हैं, बड़ली अभिलेख अजमेर के अंदर चार सौ ईस्वी पूर्व का है। राजस्थान का प्राचीनतम अभिलेख है। यह अभिलेख वीर निर्वाण संवत 84 में लिखा गया था। इस अभिलेख के अनुसार माध्यमिका यानी कि चित्तौड़ के अंदर जो है एक जैन केंद्र था। 1912 के अंदर गौरी शंकर हीराचंद ओझा को यह अभिलेख बिलोह माता मंदिर से प्राप्त हुआ था। राजस्थान में ब्राह्मी लिपि का सबसे प्राचीन जो है वो शिलालेख ये माना जाता है। शिलालेख का मतलब ये जो है वो किस पर लिखा हुआ है? एक पत्थर पर लिखा हुआ है। शिला का मतलब होता है पत्थर और लेख का मतलब लिखा हुआ, तो यानी कि ये पत्थर पर लिखा हुआ अभिलेख है। तो इस तरीके से आप इसको जो है वो पढ़ सकते हैं। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कंप्लीट नोट्स चाहिए हो तो आप मेरे को स्क्रीन पे जो नंबर दिख रहे हैं उस पर मेरे को व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो सभी नोट्स किसी भी क्लास के किसी भी एग्जाम के जो है आपको नोट्स मिल जाएंगे बिल्कुल free of cost. Okay guys, मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ। Thank you so much.